यह है शामी टीवी स्टिक 4K यह आपके नॉर्मल टीवी को स्मार्ट बना सकता है और अगर आपके पास कोई ऐसा टीवी है जिसका उपरेटिंग सिस्टम पुराना हो चुका है तो उसे भी यह अपग्रेड कर सकता है यह एक HDMI डॉंगल है और आपका जो टीवी है उसमें HDMI पो अगर आपके पास 4K टीवी है तो मेडेक सेके यह पर नहीं है और अगर आप के पास 4K टीवी लेंगे तो मेंक सेंस आप इसके लिए जा सकते हैं वरना जो पुराने वाला शामी के साथ मैं बिलता है तो इनके से अगर आप यह जो डिवाइस है टीवी के साथ में कनेक्ट करते हैं तो जाता करके आप इसे ही उसकरने वाले हैं यह यूजबी टु माइक्रो यूजबी केबल दिया हुआ है जो की यह जो डॉंगल है इसे पावर करने के लिए और यह देखिए यह HDMI कने है इसे यूजब कर सकते हैं और जो आखरी चीज रह गई है बॉक्स में वो है यह पावर एडाप्टर जो की यह जो डॉंगल है इसे पावर करने वाला है रिमूट के ओपर डेडिकेट बटन दिया हुआ है नेट्फलेक्स अमेज़न प्राइम डिस्डी प्लस होट्सार औ और आप्स के लिए और वोईज इंपुट के लिए भी यहाँ पर डेडिकेट बटन दिया हुआ है गुगल एसिस्टेंट इसके अंदर आपको बैटरेज दालनी है वैसे बैटरेज बॉक्स के अंदर नहीं दिया हुआ है तो यह देखे यह छोटा सा डिवाइस आपके टी दिया हुआ है इसे भी पावर की जरुद पड़ेगी तो उसके लिए इसका डिजाइन काफी बढ़िया है वैसे एनिवे यह जो डॉंगल है यह टीवी के पीछे होने वाला है तो यह कैसा दिखता है इससे कुछ फरक नहीं बढ़ने वाला है तो इसका जो सेटप प्रसेस ह है इसमें डालना है और यह जो अडाप्टर है इसे पावर पॉंट में डालना है ताकि यह जो डॉंगल है इसे पावर मिल पाए और यह जो डॉंगल है इसका जो HDMI कनेक्टर है इसे आपको आपको टीवी का HDMI पोर्ट है उसमें डालना है इनकेस पीछे स्पेस नहीं है तो आ असानी से यह लग जाएगा तो मैंने शाओमी टीवी स्टिक 4K कर दिया है इस टीवी के साथ में यह शाओमी का ही स्मार्ट टीवी है स्लिमिस टीवी जो उन्होंने 2018 में लांच किया था अभी तक चल रहा है और यह है टीवी का इंटरफेस देख सकते हैं कि एक तरह से आउपडेटेट हो चुका है कभी कवार आइधिंक अपडेट साते हैं लेकिन मैंने कभी चेक नहीं किया है क्योंकि मैं ज्यादा करके मैंने कनेक किया हुआ है और यहां पर मैं इसे क्लिक करता हूँ ताकि जो मी टीवी स्टिक है वो लोड हो जाए अब यह जो इंसलेशन है मैं पहले बार कर रहा हूँ तो मुझे इसका जो सेटप है यह करना पड़ेगा और अब मैं जो रिमोट दिया हुआ है इस टीवी दिया है और यह है इसका डिफॉल्ट इंटरफेस अगर आप चाहिए तो यह जो इंटरफेस है इसे यूज कर सकते हैं यह एंड्रोइड टीवी ओस वर्जिन 11 रन कर रहा है और इनकेस अगर आपको यह जो सिस्टम है इसे चेंज करना है तो पैच्वाल ऑप्शन दिया हु आपको अच्छा है अलग है और क्लारिटी भी काफी अच्छी है जो थम्निल से इनकी क्लारिटी बहुत ही बढ़िया मुझे लगी और यहां पर दिखें ऊपर मुवीज शोज म्यूजिक लाइव स्पोर्ट्स और किड्स यह सारे कैटेगरीज या टाप के सकते हैं वो दिय अगर आप मुवीज में जाएंगे तो यहां पर बहुत सारे सब काटेगरीज दिया हुआ है जैसे कि हिंदी में अगर आप देखना है तेलगूर, तमिल, इंगलीश, मराथी और इनके अलावा कुछ अप्लिकेशन भी हैं आप उन्हें इंसल्ल कर सकते हैं प्लस अगर आप यह जो सिस्टम है से यूज करना शूरू करते हैं वैसे वैसे जो रेकमेंडेशन है वो वैसे वैसे मतलब कि आपके लाइकिंग के हिसाब से आना शूरू हो जाता है अच्छी बात यह है कि यहां पर लाइव ऑप्शन भी दिया हुआ है तो आप यह जो चैनल से इन्हें ल मिलने वाली है यह देखे हैं नेटफ्लिक्स पिचो कोल्टी बहुत ही बढ़िया है और जो साउंड कोल्टी है यह भी काफी इंप्रेसिव लेवल की है वैसे जो डिस्प्ले है आज वैस जो साउंड है यह आपका जो टीवी है उस पर डिपन करने वाला है लेकिन अगर पावर्ड है पावफुल जीप्यू के साथ में आता है तूजी भी रायम है और एट जीबी स्टोरेज स्पेस दिया हुआ है क्रूम का सिसमें बिल्ट इन है दूल बैंड वाइफाई है और ब्लुटूथ टेक्नलोजी भी यूज़ कर रहा है लेकि आज के तारीक में जितन चाना बंद हो जाएगा उसके बाद में शायद आप आपको जो टीवी है उसे अपडेट करना चाहें उसके लिए इस प्रकार के जो डिवाइसे हैं ये काफी काम में आएंगे वैसे आगे चलके इससे बहतर आप्शन भी आने वाला है लेकिन फिलाल अगर आपका टीवी आ आपको जैसा एक्सपीरेंस मिलता है वैसा ही एक्सपीरेंस आपको इसके साथ में मिलने वाला है यह जो टीवी स्टीक है इसका प्राइजिंग है 4,999 रुपीस लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है देखते रहें